कश्मीर की हसीन वादियों में बनाया जा रहा है बिज्ञान का एक अज्यूबा दुनिया का हाइस्ट रेल्वे ब्रिच दचनाब ब्रिच 1315 मीटर लंबा नदी के तल से 369 मीटर की उंचाई पर बना और 466 मीटर के आर्च से सजा ये पुल आइफल टावर और स्टाची ओव यूनिटी जैसे इमारतों से भी उंचा है चनाब ब्रिच को उत्तर रेल्वे और के आर्ची एल के संब्रक्षन में शापुरजी पालंजी ग्रूप की कंपनी आफकॉन्स बना रही है चनाबे溜न टाप है See, this project is an iconic bridge. So, one of the main challenges was access to the bridge location, to transport equipment and construction materials. The seismic activity, which is of a very high nature in these areas, was another challenge. अब सुनिए एक कमाल की बात. इसमें 25,000 टन मेटल इस्तेमाल किया जा रहा है. यानि आइफल टावर से तक्रीबन तीन गुना ज्यादा. पता है, जब चिनाब बिच तयार होगा, तो इसका सबसे बड़ा अकर्शन क्या होगा? इसका आर्च. इसे एंजिनियर्ज ने करीब धाई साल लगा कर केबल क्रेंज की मदद से तयार किया है. लेकिन इस पुल में सिर्फ खुबसूरती पर ही नहीं, बाकी तमाम पहलों पर भी ध्यान रखा गया है. ये माइनस 20 डिग्री सेल्सियस के तापमान को, और 260 किलोमीटर प्रती घंटे की रफ्तार से चलने वाली तूफानी हवाओं को आसानी से जहेल सकेगा. इसन्ट आर अमेजिंग? और तो और इसका स्ट्रॉक्चर इतना मजबूत है कि 2001 के गुजराथ भूकम जैसे हाई मागनिटूट अर्थक्वेक्स का भी सामना कर लेगा. The quality that has been achieved has been appreciated by a lot of international experts who have come and visited this project site. रियाजी डिस्ट्रिक में बन रहा ये पुल ना सर्फ कश्मीर के कौरी और बक्कल गाउं को जोडेगा, बलकी कश्मीर से कन्या कुमारी तक सीधी रेल से वाशुरू करने में भी मददगार सावित होगा. चनाब ब्रिज सिर्फ यातायात के बेहतर रास्ते ही नहीं खोलेगा, बलकी सामाजिक और आर्थिक विकास में तेजी लाने का जरिया भी बनेगा. इसे देखकर हर भारतिये गर्व से कहेगा, इट हापन्स ओनली इन इंडिया.